जय हिंद प्यारे साथियों, कैसे हो आप सब? बिल्कुल मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे और अपनी तैयारी में ज़बरदस्त तरीके से व्यस्त होंगे। U Victor classes YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। ट्रांसपोर्ट ज्योग्राफी की हमारी ये जो सीरीज चल रही है, इसमें हमारी टोटली कुल मिलाकर दो क्लास कंप्लीट हो चुकी हैं, जिसमें हमने ट्रांसपोर्ट ज्योग्राफी की जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ज्योग्राफर हैं उनके बारे में बहुत अच्छे तरीके से पढ़ लिया है। ठीक है, उनके द्वारा कौन-कौन सी किताबें लिखी गई हैं, उनके द्वारा कौन-कौन से सिद्धांतों का प्रतिपादन किया गया है। साथ ही साथ हमने बहुत अच्छे तरीके से उनके जो विचार थे ट्रांसपोर्ट ज्योग्राफी को लेकर वो भी अच्छे तरीके से समझ लिए हैं। और वहाँ से फैक्चुअल टाइप के क्वेश्चन बनने का ज़्यादा चांस रहता है। वहाँ से हो सकता है क्रॉस मैचिंग टाइप का क्वेश्चन बन जाए, जैसे चार भूगोलवेताओं का नाम लिख देगा, उनकी चार किताबें लिख देगा, क्रॉस मैच करवा लेगा। तो हमने टोटली कुल मिलाकर जितने भी ट्रांसपोर्ट ज्योग्राफी के ज्योग्राफर पढ़े हैं उन सभी की जो किताबें हैं वो भी मैंने बताई थी कि कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट किताबें हैं जिनके बारे में आपको पता होना ही चाहिए। ठीक है, वहाँ से स्टेटमेंट टाइप का भी क्वेश्चन बन सकता है कि कौन सा भूगोलवेत्ता कहाँ से था। ठीक है, जैसे क्वेश्चन आ गया कि लोस महोदय एक जर्मन का भूगोलवेत्ता था, क्रिस्टोलर एक अमेरिकन अर्थशास्त्री था। अब आपको पता होना चाहिए कौन सा ट्रांसपोर्ट ज्योग्राफी का ज्योग्राफर कौन से देश से बिलोंग करता था, साथ ही साथ वो कौन था, मतलब वो अर्थशास्त्री था या फिर वो भूगोलवेत्ता था। ठीक है, तो ये सारा सब कुछ आपको पता होना चाहिए जो मैंने आपको मॉर्निंग वाली क्लास में बहुत अच्छे तरीके से समझा दिया था। ठीक है, अब हम यहाँ पर आज की क्लास में पढ़ने वाले परिवहनीयता के बारे में। अब ये परिवहनीयता क्या है, किस तरीके से है, इसको अब हम इस क्लास में बहुत अच्छे तरीके से कवर करने वाले हैं। यदि आप ज्योग्राफी सब्जेक्ट से जेआरएफ क्वालिफाई करना चाहते हो, आप ज्योग्राफी से 80% प्लस के स्कोर के साथ जेआरएफ क्वालिफाई करना चाहते हो, तो यहाँ पर हमने ज्योग्राफी का एक गारंटी बैच शुरू किया है। और इस गारंटी बैच का टारगेट है कि हमें हर हाल में जून 2024 में जो एग्ज़ाम होने वाला है नेट जेआरएफ का, इसमें हमें 80% प्लस के मार्क्स के साथ जेआरएफ क्वालिफाई करना है। तो आपका टारगेट है जून 2024 में जेआरएफ क्वालिफाई करना, तो आप गारंटी बैच ज्वाइन कर सकते हैं। बहुत सारे कैंडिडेट हैं जिन्हों चाहते हैं कि हम जून वाला फॉर्म अप्लाई नहीं करेंगे और हम दिसंबर 2024 में जेआरएफ क्वालिफाई करके रहेंगे। बहुत सारे कैंडिडेट हैं जिनके दूसरे एग्ज़ाम हैं, वो दूसरे एग्ज़ामों की तैयारी में लगे हुए हैं, इस वजह से वो जून 2024 वाले नेट जेआरएफ के एग्ज़ाम की प्रॉपर वे में तैयारी नहीं कर पाएंगे। लेकिन उनका टारगेट है कि हमें हर हाल में दिसंबर 2024 में जो एग्ज़ाम होगा उसमें हमें जेआरएफ क्वालिफाई करना है।
तो उसके लिए हमने एक संकल्प बैच की शुरुआत की है और ये जो संकल्प बैच है इसका टारगेट है कि हमें हर हाल में दिसंबर 2024 में बहुत ही गजब के मार्क्स के साथ जेआरएफ क्वालिफाई करना है। तो यदि आप जून 2024 में जेआरएफ क्वालिफाई करना चाहते हो तो हमने एक गारंटी बैच चला रखा है, आप वो ज्वाइन कर सकते हो। यदि आप दिसंबर 2024 में जेआरएफ क्वालिफाई करना चाहते हो तो हमने एक संकल्प बैच चला रखा है, आप वो ज्वाइन कर सकते हो। बैच ज्वाइन करने के लिए ये मेरे व्हाट्सअप नंबर है और कॉलिंग नंबर है, इन पर आप मेरे से व्हाट्सअप पर चैट कर सकते हो, कॉल कर सकते हो। बैच के रिगार्डिंग जो भी डाउट है, जो भी कंफ्यूजन है, उनको क्लियर कर सकते हो और हमारे ये बैच ज्वाइन कर सकते हो। ये जो बैच है, आपका जो जेआरएफ क्वालिफाई करने का सपना है उसको पूरा करने में आपकी बहुत ही गजब तरीके से मदद करने वाले हैं। तो अब हम अपनी इस क्लास की शुरुआत करते हैं और बहुत ही सिस्टमेटिक तरीके से हम डिस्कस करते हैं परिवहनीयता के बारे में। देखो, परिवहनीयता है जो यात्रियों और वस्तुओं को संदर्भित करती है। यात्रियों का मतलब कि कितने यात्रियों का परिवहन हो रहा है, ठीक है, 100 आदमियों का हो रहा है, 200 आदमियों का हो रहा है, 500 व्यक्तियों का हो रहा है, या 700 व्यक्तियों का हो रहा है, या 1000 व्यक्तियों का हो रहा है, ठीक है। तो परिवहनीयता है जो व्यक्तियों को संदर्भित करती है और वस्तुओं को संदर्भित करती है कि कौन सी वस्तुओं का हो रहा है। भाई ट्रांसपोर्टेशन इलेक्ट्रॉनिक सामान का हो रहा है या यातायात के साधनों का हो रहा है या किसी फ्रूट्स का हो रहा है या ड्राई फ्रूट का हो रहा है, किस चीज़ का, कौन सी वस्तुओं का ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है, ठीक है। तो जो परिवहनीयता ना, वो यात्रियों व वस्तुओं को संदर्भित करता है, यात्रियों व वस्तुओं को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। यह परिवहन की जा रही वस्तुओं के गुण भंगुरता, कोमलता, मूल्य तथा परिवहन लागत से संबंधित होती है। अब जो परिवहनीयता है ना, ये परिवहन की जाने वाली जो वस्तु है, जिस वस्तु का परिवहन हो रहा है उसके गुण तथा परिवहन लागत से संबंधित होती है कि आप जिस वस्तु का परिवहन कर रहे हो ना, उस वस्तु का गुण कैसा है। वो वस्तु भंगुर है, ठीक है, भंगुर का मतलब है वो कच्चा माल है, ठीक है। जैसे पेट्रोल का जो कच्चा माल होता है वो कौन होता है, क्रूड ऑयल होता है। तो यहाँ पर जो क्रूड ऑयल क्या है, भंगुर है। कबाड़े का सामान भंगुर है, ठीक है, जिसको आप कैसे भी लेके जा सकते हो, जिसको सावधानी से लेके जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। दूसरा होता है कोमलता। कोमलता का मतलब है कि एक ऐसा सामान जिसको आपको बहुत ही ज़्यादा सावधानी के साथ लेकर जाना होगा, ठीक है। अब कोमलता में जैसे आप कांच की वस्तुओं को यदि एक स्थान से दूसरे स्थान पर लेके जा रहे हो तो आपको उसको बहुत ही सावधानी के साथ लेके जाना पड़ेगा क्योंकि वो कोमल है। यदि थोड़ा सा भी आपने असावधानी की तो क्या होगा, वो कांच टूट जाएगा, ठीक है। इसके अलावा मूल्य, देखो मूल्य किस तरीके से है, यदि बिल्कुल सस्ती कीमत की वस्तु है तो हम उसको असावधानी के साथ ले जा सकते हैं, ठीक है, क्योंकि हमारे दिमाग में ये विचार आता है कि यार सस्ती तो है। लेकिन यदि कोई वस्तु बहुत ज़्यादा कीमती है या बहुत ज़्यादा कीमत की है तो हमारे मन में विचार आता है कि यार ये वस्तु बहुत ज़्यादा कीमती है, इसे हमें बहुत ज़्यादा सावधानी के साथ लेके जाना है, ठीक है। अब मैं एक एग्जाम्पल देता हूँ। सपोज that आपका बैग है और उस बैग में आपके पास एक लैपटॉप रखा हुआ है, ठीक है, तो आप उस बैग को बहुत ही सावधानी के साथ लेके जाओगे। वहीं आपके उस बैग में किताबें रखी हुई हैं तो आप उनको कंपेरेटिव कम सावधानी के साथ लेकर जाओगे, क्योंकि आपको डर है कि यदि इसमें लैपटॉप रखा हुआ है, यदि मैंने थोड़ी सी असावधानी कर दिया, ऊपर से मैंने रख दिया अचानक या बिना सावधानी के साथ रखा, तो ये बैग में जो लैपटॉप रखा हुआ है वो टूट सकता है। लेकिन आपको पता है कि यदि इन किताबों से भरे हुए बैग को मैं कैसे भी रखूँगा तो किताबों का क्या टूटेगा, कुछ नहीं टूटेगा, ज़्यादा से ज़्यादा मोड़ेंगी जिनको मैं बाद में सीधा कर लूँगा, ठीक है। तो ये आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से पता होना चाहिए कि जो परिवहनीयता है ना, वो वस्तुओं के गुण जिसमें भंगुर भी हो सकती है, कोमल भी हो सकती है और मूल्यवान भी हो सकती है, कम कीमती भी हो सकती है, तथा परिवहन की लागत से संबंधित होती है। ध्यान रखना, जब एग्रीकल्चर ज्योग्राफी पढ़ रहे थे, जब इंडस्ट्रियल ज्योग्राफी पढ़ रहे थे, तब मैंने वहाँ पर आपको बहुत अच्छे तरीके से समझाया था कि जो परिवहन की लागत है ना, वो बहुत सारे फैक्टरों के ऊपर काम करती है। भाई परिवहन की जो लागत है ना, वो इन सभी से बहुत ज़्यादा प्रभावित होती है। आप एक तो कीमती सामान को एक स्थान से दूसरे स्थान पर लेके जाओ, आप एक बहुत ही कम कीमती सामान को एक स्थान से दूसरे स्थान पर लेके जाओ, ठीक है। सपोज that आपका एक स्थान यहाँ पर है, एक स्थान यहाँ पर है, दोनों के बीच में 10 किलोमीटर की दूरी है, ठीक है। आपका कोई सामान है जिसकी कीमत करोड़ों में है, ठीक है, जैसे सोना है या डायमंड है, उसको आप यहाँ से यहाँ तक लेके जाओ तो भाई 10 किलोमीटर के सफ़र के आपको कम से कम हज़ार रुपये पे करने पड़ेंगे, ठीक है। वहीं पर आप लोहे के सामान को या लकड़ी के सामान को, जो कैसा है, कच्चे माल के रूप में है, ठीक है, उसको आप एक स्थान से दूसरे स्थान पर वही 10 किलोमीटर का सफ़र कराओ, यहाँ पर आपका किराया केवल 500 रुपये रहेगा, ठीक है, क्योंकि वो कम कीमत का है तो वहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा कम आएगा, क्योंकि जो लेकर जाने वाला है ना उसको लगेगा यार सस्ता सामान है, थोड़ी असावधानी के साथ लेके चले जाएँगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जब आपका सामान कीमती रहेगा तो आप ड्राइवर को कहोगे कि भाई थोड़ा हिसाब से लेके चलना, इसमें बहुत कीमती सामान रखा हुआ है, ठीक है। दूसरा कोमलता, भाई एक तो ऐसी वस्तु जिसमें आप असावधानी बरतोगे तो भी वस्तु के कोई फर्क नहीं पड़ेगा, एक ऐसी वस्तु यदि आपने थोड़ी सी असावधानी बरत दी तो वो वस्तु टूट जाएगी, बिल्कुल कोमल है जैसे कांच है, ठीक है। जब कांच की वस्तुओं को एक स्थान से दूसरे स्थान पर लेके जाया जाता है तो साधन को बहुत ही सावधानी के साथ चलाया जाता है, ठीक है, ताकि वो वस्तु बिल्कुल सुरक्षित तरीके से पहुँच सके। तो यदि वस्तु कोमल है तो वहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा ज़्यादा आएगा, और यदि वस्तु कोमल नहीं है तो वहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा कम आएगा। ठीक है, भंगुर का भी वही सीन है। यदि परिवहनीयता उच्च है तो गतिशीलता दूरी से कम प्रभावित होगी। ठीक है, यदि परिवहनीयता क्या ज़्यादा है, यदि परिवहनीयता ज़्यादा है तो गतिशीलता दूरी से क्या होगी, बहुत कम प्रभावित तो होगी। परिवहन का विशिष्ट उद्देश्य गतिशीलता की मांग को पूरा करना होता है। ठीक है ना, तो ये भी आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से पता होना चाहिए कि जो परिवहन है उसका मुख्य उद्देश्य क्या होता है, गतिशीलता की मांग को पूरी करना। गतिशीलता की मांग को पूरी करने का मतलब है भाई, जैसे मेरी मांग है कि मैं अपनी वस्तु को यहाँ से यहाँ तक लेके जाऊँ, तो मैं किसके माध्यम से लेके जाऊँगा, परिवहन के माध्यम से। मेरी मांग है कि मैं इस वस्तु को यहाँ से यहाँ के लेके जाऊँ, तो इसको कैसे लेके जाऊँगा, परिवहन के माध्यम से। आपकी मांग कि आप अपनी वस्तु को यहाँ से यहाँ लेकर जाओ, तो किससे लेके जाओगे, किससे लेके जाओगे प्यारे साथियों, परिवहन के माध्यम से। अब आपके अंदर गतिशीलता है कि मैं यहाँ से वहाँ जाऊँ, किसी वस्तु को यहाँ से वहाँ लेके जाऊँ, आपके अंदर क्या है, गतिशीलता है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, परिवहन हो रहा है। ठीक है, तो परिवहन का मुख्य उद्देश्य क्या है कि हमारी जो गतिशीलताएँ हैं उनको पूरा करना। हम एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना चाहते हैं तो हमें एक स्थान से दूसरे स्थान तक लेकर जाना। ठीक है, ये किसका उद्देश्य है, परिवहन का उद्देश्य है। अब हम परिवहन के इतिहास को समझते हैं कि परिवहन का इतिहास क्या था और किस तरीके से था। प्रारंभिक काल में परिवहन का जो मुख्य साधन था वो मनुष्य था। ठीक है, अब प्रारंभिक काल में परिवहन का मुख्य साधन मनुष्य क्यों था? क्योंकि पहले पैदल चलकर ही सफर किया जाता था। आप अपने पर दादाजी से पूछो, वो ये बताएँगे कि हम पहले 40 किलोमीटर दूर अपनी स्कूल में पैदल जाते थे, हम पहले 50 किलोमीटर दूर अपने ससुराल पैदल जाते थे, सुबह जल्दी चलते थे 4 बजे, शाम को 4-5 बजे तक या 7-8 बजे तक अपने घर पर पहुँच जाते थे। ठीक है, क्योंकि पहले साधन थे ही नहीं, रास्ते नहीं थे, पहले भाई सड़क नहीं थी, पहले सीधा डायरेक्शन लिया जाता था कि अब हम इन खेतों से चलेंगे, बीच में चाहे कोई नदी आ रही है चाहे कोई भी आ रहा है, ऐसे कैसे सीधे चल रहे हैं। ठीक है, तो प्रारंभिक काल में परिवहन का मुख्य साधन क्या था, मनुष्य खुद था। बाद में जीव जंतुओं के माध्यम से परिवहन का कार्य होता था। ठीक है, स्पेशली तरीके से बाद में बैलों का प्रयोग करना शुरू हो गया, बैलगाड़ी जिसको हम बोलते हैं या जिसको हम ऊँट गाड़ी कहते हैं। ठीक है, तो प्राचीन समय में, बिल्कुल प्राचीन समय की हम बात करें तो परिवहन का जो मुख्य साधन था वो मनुष्य खुद था, वो पैदल चलकर अपना सफर पूरा करता था। ठीक है, कुछ समय बाद में मनुष्य ने परिवहन के साधन के रूप में जीव जंतुओं का प्रयोग करना शुरू कर दिया, बैलगाड़ी बना ली, ऊँट गाड़ी बना ली, ठीक है, और उनसे सफर करना शुरू कर दिया।
ठीक है, 1965 में जेम्स वॉट ने भाप के इंजन का आविष्कार किया। ये जेम्स वॉट है। ठीक है, 1965 में जेम्स वॉट ने भाप के इंजन का आविष्कार किया। उसके बाद रेलों व समुद्री यानों का अधिक विस्तार हुआ। ठीक है, तो भाप के इंजन का आविष्कार किसने किया? जेम्स वॉट ने किया। कब किया? 1965 में किया। ठीक है, 1769 में फ्रांसीसी इंजीनियर कैसोट ने प्रथम वाष्प चालित वाहन बनाया था। ठीक है, वाष्प से या भाप से चलने वाला पहला वाहन कब बना था? सत्रह सौ उनहत्तर में बना था, जो कि केसोट महोदय के द्वारा बनाया गया था। ठीक है, तो भाप से चलने वाला पहला वाहन कब बना था? सत्रह सौ उनहत्तर में, जो कि जेम्स, सॉरी कैसोट के द्वारा बनाया गया था। 1790 में अमेरिकी इंजीनियर फिच ने स्वचालित यान बनाया। ठीक है, स्वचालित का मतलब ऑटोमेटिक चलने वाला यान बनाया। कब? 1790 में। ठीक है, स्वेज नहर का निर्माण कब हुआ? सोलह अठारह सौ उनहत्तर में हुआ। ठीक है, स्वेज नहर का निर्माण अठारह सौ उनहत्तर में हुआ। स्वेज नहर के बारे में इसी क्लास में हम आगे बहुत डिटेल से पढ़ने वाले हैं। पनामा नहर का निर्माण 1914 में हुआ। पनामा नहर के बारे में भी हम इसी क्लास में, इसी यूनिट में आगे बहुत डिटेल से पढ़ने वाले हैं। तो ये दोनों आपको अच्छे तरीके से पता होना चाहिए कि स्वेज नहर का निर्माण अठारह सौ उनहत्तर था और पनामा नहर का निर्माण उन्नीस सौ चौदह था। प्रथम भूमिगत मेट्रो ट्रेन का निर्माण कब हुआ? अठारह में हुआ, लंदन में हुआ। ठीक है, तो पहली भूमिगत ट्रेन, पहली भूमिगत मेट्रो ट्रेन का निर्माण अठारह में लंदन में हुआ था। ठीक है ना, तो ये भी आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से पता होना चाहिए कि पहली भूमिगत मेट्रो ट्रेन का निर्माण अठारह में, कब? अठारह में लंदन में हुआ था। टेलीग्राम लाइन का निर्माण कब हुआ था? अठारह में हुआ था। गुब्बारा यान सैटेलाइट का विकास कब हुआ था? सत्रह में हुआ था। पहला वायुयान इंग्लैंड से फ्रांस के बीच में चला था, जो कि 1919 में चला था। ठीक है, तो पहला वायुयान कब चला था? 1919 में इंग्लैंड से फ्रांस तक चला था। ठीक है, प्रथम वाणिज्यिक जेट वायुयान जिसको हम बोइंग कहते हैं, उसकी शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी। ठीक है, सोवियत रूस ने अंतरिक्ष में प्रथम कृत्रिम उपग्रह स्पुतनिक कब स्थापित किया था? तो उन्नीस सौ सत्तावन में किया था। ठीक है, तो भाई लोगों जो स्पुतनिक था वो पहला कृत्रिम उपग्रह था। कब लॉन्च किया गया था? उन्नीस सौ सत्तावन में। किसके द्वारा? सोवियत रूस के द्वारा। ठीक है, भारत ने सोवियत रूस की सहायता से पहला उपग्रह आर्यभट्ट को 1975 में लॉन्च किया था। ठीक है, तो भारत का पहला कृत्रिम उपग्रह कौन सा था? आर्यभट्ट था। कब लॉन्च किया गया था? 1975 में लॉन्च किया गया था। ठीक है, तो दुनिया का पहला कृत्रिम उपग्रह स्पुतनिक था, जिसको उन्नीस सौ सत्तावन में सोवियत रूस के द्वारा लॉन्च किया गया था। भारत का पहला उपग्रह कौन सा था? आर्यभट्ट था, जिसको 1975 में लॉन्च किया गया था सोवियत रूस की सहायता से। औद्योगिक क्रांति का काल कौन सा है? 1700 लेकर 1700 से लेकर 1860 तक का जो टाइम पीरियड है उसको हम औद्योगिक क्रांति का काल कहते हैं। प्रारंभिक आधुनिक काल जो कि 1860 से लेकर 1920 तक चला था। मध्य आधुनिक काल जो कि 1920 से लेकर 1970 तक चला था। ठीक है, अब आपको यहाँ पर देखो ये याद रखना है, मध्य आधुनिक काल, प्रारंभिक आधुनिक काल, औद्योगिक आधुनिक काल, इनके बारे में पता होना चाहिए। ठीक है, आर्यभट्ट 1975 भारत सोवियत रूस की सहायता से ये पता होना चाहिए। स्पुतनिक उन्नीस सौ सत्तावन सोवियत रूस, ये पता होना चाहिए। ठीक है, इसके अलावा आप चाहो तो बोइंग यान के बारे में भी याद कर सकते हो, पहला गुब्बारा यान भी याद कर सकते हो, प्रथम वायुयान कहाँ से कहाँ तक चला, कब चला, ये भी याद रख सकते हो। ठीक है, स्वेज नहर, पनामा नहर, मेट्रो ट्रेन, भूमिगत मेट्रो ट्रेन, ठीक है, टेलीग्राम लाइन, इन सभी के बारे में आपको ध्यान रखना ही पड़ेगा, क्योंकि यहाँ से स्टेटमेंट टाइप का क्वेश्चन बन सकता है। उसको आप केवल और केवल तब ही ठीक कर पाओगे जब आपका फैक्चुअल नॉलेज अच्छे तरीके से क्लियर होगा। ठीक है, तो ये सारा सब कुछ आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से याद रखना है। चाहो तो आप इसको कैंसिल कर सकते हो इन दो लाइनों को, बाकी सारा सब कुछ आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से याद करना ही पड़ेगा। ठीक है, अब हम यहाँ पर बिल्कुल अच्छे तरीके से पढ़ते हैं परिवहन तंत्र के जो मुख्य घटक है, major components of transportation transportation system के बारे में, कि जो ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है ना उसके मेजर कंपोनेंट्स कौन-कौन से हैं, इनके बारे में अच्छे तरीके से डिस्कस करते हैं। देखो, ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम के तीन मेजर कंपोनेंट्स हैं। पहला परिवहन जाल, जिसको हम ट्रांसपोर्टेशन नेटवर्क कहते हैं। दूसरा परिवहन केंद्र, जिसको हम नोड्स या यूरिटिकल्स बोलते हैं। और तीसरा परिवहन मार्ग, जिसको हम एड्स बोलते हैं। ठीक है, परिवहन जाल जिसको ट्रांसपोर्टेशन नेटवर्क बोला जाता है, परिवहन मार्गों एवं गंतव्यों की स्थानिक संरचना एवं संगठनों का समेकित रूप को परिवहन जाल कहते हैं। ठीक है भाई, परिवहन मार्ग एवं गंतव्यों की स्थानिक संरचना एवं संगठनों का समेकित रूप को हम क्या कहते हैं, परिवहन जाल कहते हैं। अब जैसे आपका कस्बा ये है या मेरा ये कस्बा है, ठीक है, और यहाँ पर एक क्या मेन मार्केट केंद्र है, ठीक है, यहाँ से एक सड़क तो इस तरीके से जा रही है, एक इस तरीके से, एक इस तरीके से, एक ऐसे, एक ऐसे सड़क जा रही है। ठीक है, ये दोनों सड़कें आपस में यहाँ पर मिल रही है, यहाँ से एक सड़क इस तरीके से जा रही है। तो ये क्या हो गया, मेरा एक परिवहन जाल हो गया, परिवहन नेटवर्क हो गया ये मेरा। ठीक है, कि मेरे पूरे एरिया के अंदर इस तरीके से मार्ग फैले हुए हैं और ये सभी के सभी जो मार्ग हैं वो इस तरीके से फैले हुए हैं कि ये मेरे पूरे कंप्लीट एरिया को बिल्कुल अच्छे तरीके से कवर कर रहे हैं। मेरे इस संपूर्ण एरिया में किसी भी कैंडिडेट को ट्रांसपोर्टेशन को लेकर कोई प्रॉब्लम नहीं है कि यार मेरे इलाके में साधन की सुविधा उपलब्ध नहीं है या मेरे इलाके में मार्ग नहीं है। ठीक है, पूरा प्रॉपर वे में सभी लोगों को परिवहन की अच्छी सुविधा मिल रही है। वो कैसे मिल रही है? क्योंकि मेरे इलाके का जो ट्रांसपोर्टेशन का जो नेटवर्क है ना, वो बहुत ठीक ठाक तरीके से बना हुआ है, ठीक है। तो ये क्या हो गया? ट्रांसपोर्टेशन नेटवर्क हो गया, ठीक है, सड़कों का जाल कह सकते हैं जिसको हम। दूसरा होता है परिवहन केंद्र। परिवहन प्राथमिक रूप से स्थानों को जोड़ता है। केंद्र वितरण तंत्र के लिए अधिगम बिंदुओं के रूप में सेवा प्रदान करते हैं। परिवहन जाल के मध्य मध्यस्थ स्थानों के रूप में सेवा प्रदान करते हैं, ठीक है। अब जैसे हमने एक इस तरीके से, ये मेरा पूरा कस्बा है, उसका ये क्या केंद्र है, कोई मार्केट है, <coughs> ठीक है। अब इसमें एक रास्ता इस तरीके से जा रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ से एक कट है, ठीक है, एक रास्ता इस तरीके से जा रहा है, यहाँ पर एक रास्ता है, ये एक रास्ता है, ठीक है। यहाँ पर एक रास्ता इस तरीके से जा रहा है, एक रास्ता ऐसे है, ठीक है। एक रास्ता ये है, इसमें इस तरीके से ये रास्ते बने हुए हैं, ये इस तरीके से रास्ता बना हुआ है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर मैं समझाता हूँ, ये मेरा परिवहन नेटवर्क है मेरे गांव का, इसमें इस तरीके से सड़कें फैली हुई हैं। अब ये जो सड़क है ना, वो क्या काम कर रही है, इस बिंदु को इस बिंदु से मिलाने का काम कर रही है, ठीक है। तो इस परिवहन मार्ग पर कितने केंद्र हुए, एक केंद्र तो ये हो गया और एक केंद्र ये हो गया, ठीक है। अब ये दो मेजर केंद्र हो गए, जो दो मेजर सेंटर हो गए, ठीक है। अब इनके बीच में क्या है, कुछ सेवा प्रदान करने वाले अधिगम बिंदु हैं। अब जैसे एक तो ये हो गया, एक ये हो गया, ठीक है, एक ये हो गया। अब ये वाला जो बिंदु है, यहाँ से एक मार्ग जा रहा है, यहाँ से एक मार्ग जा रहा है, ये बिंदु से यहाँ पर एक मार्ग जा रहा है, ठीक है। तो ये मध्यस्थ बिंदु हो गए, क्या हो गए, मध्यस्थ बिंदु हो गए, जो परिवहन जाल के मध्य में स्थित है, ठीक है। जैसे ये मेरा गांव है, यहाँ से यहाँ तक एक सड़क जा रही है, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक एक सड़क जा रही है, ठीक है। अब देखो इसमें क्या हुआ कि बीच में चार गांव हैं, एक गांव के लिए ये रास्ता, एक गांव के लिए ये रास्ता, एक गांव के लिए ये और एक गांव के लिए ये रास्ता है, ठीक है। अब देखो ये जो सड़क थी मेरे गांव वाली, ये इन दो गांवों को जोड़ रही है, इस गांव को और इस गांव को, ठीक है। तो ये दो तो क्या हो गए, मेजर बिंदु हो गए, ये ए और ये बी, ये दो क्या हो गए, मेजर बिंदु हो गए, ए और बी, ठीक है। <coughs> तो इनको हम क्या कहेंगे, परिवहन केंद्र कहेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर अभिगम बिंदु हो गए। अभिगम बिंदु कौन कौन सा हुआ भाई लोगों, एक तो अधिगम बिंदु हो गया यहाँ पर ये वाला, ठीक है, एक अभिगम बिंदु ये हो गए, एक अभिगम बिंदु ये हो गए, एक अभिगम बिंदु ये हो गया, ठीक है। इस अभिगम बिंदु से ये सड़क निकल गई जो इस गांव को जोड़ रही है, इस अभिगम बिंदु से ये सड़क निकल गई जो इस गांव को जोड़ रही है, इस अभिगम बिंदु से ये सड़क निकल गई जो इस गांव को जोड़ रही है।
इस अभिगम बिंदु से ये सड़क निकल गई जो इस गांव से जोड़ रही है, ठीक है। अब ये जो बीच के चार है, एक, दो, तीन और चार, ठीक है। अब ये जो चार केंद्र हैं ये किसके रूप में काम कर रहे हैं, मध्यस्थ केंद्र के रूप में काम कर रहे हैं, ठीक है। तो भाई लोगों जो परिवहन केंद्र वो दो तरीके से हो गए, एक तो मुख्य केंद्र हो गया ए और बी, ठीक है, जहां दो अलग-अलग गांवों को सड़कों को जोड़ने का काम किया जा रहा है, जहां पर दो सड़कें, जहां पर एक सड़क दो अलग-अलग गांवों को जोड़ रही है, ठीक है। अब इस सड़क के ऊपर क्या है, बहुत सारे छोटे-छोटे गांव हैं, उनको भी जोड़ा जा रहा है, ठीक है। तो ये क्या हो गए, मध्यस्थ स्थान हो गए या मध्यस्थ केंद्र हो गए, ठीक है। अब परिवहन मार्ग के बारे में डिस्कस करते हैं, परिवहन मार्ग क्या है और किस तरीके से है, इसको समझते हैं। परिवहन जाल के केंद्र, परिवहन जाल में केंद्रों को जोड़ने का कार्य करते हैं। परिवहन जाल में क्या किया जाता है, केंद्रों को जोड़ने का काम किया जाता है। इनकी संख्या जितनी अधिक होगी प्रदेश में संबद्धता उतनी ही अधिक होगी, ठीक है। अब परिवहन मार्ग कैसे, मैं इसको समझाता हूँ। जैसे एक गांव ये है, ये इस गांव को जोड़ रहे हैं, ठीक है भाई, एक मार्ग है जो दो अलग-अलग गांव को जोड़ने का काम कर रहा है, ठीक है। अब इस सड़क से क्या बहुत सारी सड़कें निकली हुई हैं, जैसे एक सड़क इस गांव को जोड़ रही है, एक इस गांव को, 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 ठीक है। ऐसे इस सड़क के ऊपर कितने कट हैं, एक कट हो गया, दो कट, तीन कट, चार कट, पाँच कट, छः कट, सात कट, आठ कट हो गए, ठीक है। इस सड़क के ऊपर टोटल आठ कट हो गए, ठीक है। ये आठ कट क्या कर रहे हैं, आठ अलग अलग गांव को जोड़ने का काम कर रहे हैं। ये जो सड़क है इस गांव को जोड़ रही है, ये सड़क इस गांव को, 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 ये सड़क इस गांव को और ये इस सड़क इस गांव को, ठीक है। तो ये अलग अलग आठ किसको जोड़ रही है, गाँवों को जोड़ रही हैं। तो अब इन केंद्रों की संख्या, एक केंद्र, दो केंद्र, तीन केंद्र, चार केंद्र, पाँच केंद्र, छः केंद्र, सात केंद्र, आठ केंद्र, इन केंद्रों की संख्या जितनी ज़्यादा होगी ना, प्रदेश में संबद्धता उतनी ही अधिक होगी, ठीक है। संबद्धता का मतलब होगा कि उस मार्ग से उतने ही ज़्यादा गांव, उतने ही ज़्यादा लोग जुड़ेंगे। जैसे यहाँ पर आठ केंद्र हैं, ठीक है, आठ केंद्र है मतलब आठ सड़क हैं, मतलब वो आठ अलग अलग गांवों को जोड़ रही हैं। <coughs> यदि यहाँ पर इस सड़क में केवल दो केंद्र होते, मतलब वो दो सड़क होती, मतलब वो दो केवल दो अलग अलग गांवों को जोड़ती। तो यहाँ पर अधिक संबद्धता कब हुई, जब अधिक केंद्र हुए, ठीक है, अधिक केंद्र हुए, उससे सड़कों की संख्या अधिक हुई, तो उससे क्या हुआ, अधिक गांवों को जोड़ा गया। यदि कम केंद्र होते, ठीक है, कम केंद्र होते तो कम सड़कें होती, तो वो कम गांवों को जोड़ती, ठीक है। तो यहाँ से आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा ट्रांसपोर्टेशन नेटवर्क के बारे में, नोड्स के बारे में और एज के बारे में, ठीक है। परिवहन मार्ग, परिवहन केंद्र और परिवहन जाल क्या होता है, ये बिल्कुल अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा।
अब हम यहाँ पर थोड़ा डिटेल से समझने वाले हैं परिवहन जाल विकास के कुछ भूगोलवेत्ता हैं उनके बारे में, मतलब ऐसे कुछ विद्वानों के बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे जिन्होंने परिवहन जाल को समझाने के लिए कुछ सिद्धांत प्रतिपादित किए, जिन्होंने परिवहन जाल को समझाने का प्रयास किया। जैसे एडवर्ड जे टॉफे महोदय हैं, ओ एलोबा महोदय हैं, डी एम स्मिथ हैं, वॉल्टर इजार्ड हैं, पीटर आर गोल्ड महोदय हैं, जेम्स ई वोनस महोदय हैं। तो टोटली कुल मिलाकर छह विद्वान तो ये हैं। इसके अलावा पीटर जे रिमर हैं, एम एल सीनियर हैं, हेनरी पैट्रिक वॉइट हैं, वोनस मॉडल है, लेथेम मॉडल है, जगदीश सिंह है। तो टोटली कुल मिलाकर ये बारह ऐसे विद्वान हैं जिनके द्वारा परिवहन जाल को समझाने के लिए अलग-अलग तरीके से अपने मॉडलों का प्रतिपादन किया गया। इन्होंने अपने विचार रखे परिवहन जाल को समझाने के लिए। तो अब हम इनको एक एक करके बिल्कुल अच्छे तरीके से समझते हैं, अच्छे तरीके से पढ़ते हैं। यहाँ से जो क्वेश्चन बनने का चांस है वो है कंसेप्ट टाइप का क्वेश्चन, ठीक है। यहाँ से कथन कारण टाइप का क्वेश्चन बनने का पूरा पूरा चांस है। टेफे या टोफे मोरिल व गोल्ड का परिवहन विकास मॉडल सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं। टेफे या टोफे या मो, मोरिल व गोल्ड के जो परिवहन विकास मॉडल है उनके बारे में, ठीक है। तो टोफे, मोरिल व गोल्ड का जो परिवहन विकास मॉडल है इसको हम अच्छे तरीके से समझते हैं। इस मॉडल को हम टी एम जी मॉडल भी कहते हैं। टी का मतलब हो गया टोफे, एम का मतलब हो गया मोरिल और जी का मतलब हो गया गोल्ड, ठीक है। टी एम जी, जी का मतलब गोल्ड हो गया, एम का मतलब मोरिल हो गया, टी का मतलब टोफे या टैफे हो गया, ठीक है। इन तीनों के नाम के आधार पर ही इसको टी एम जी नाम दे दिया गया। टोफे मोरिल गोल्ड ने 1963 में अपनी किताब ज्योग्राफी ऑफ ट्रांसपोर्ट में, ठीक है, घाना व नाइजीरिया के अध्ययन के आधार पर अपना परिवहन विकास मॉडल विकसित किया, ठीक है। अब ये विद्वान थे कौन-कौन? टोफे, मोरिल व गोल्ड। इन तीनों ने मिलकर उन्नीस में एक किताब लिखी। उस किताब का नाम था ज्योग्राफी ऑफ ट्रांसपोर्ट, ठीक है। इसी किताब में क्या किया, घाना व नाइजीरिया के अध्ययन के आधार पर अपना परिवहन विकास मॉडल को विकसित किया, ठीक है। टोपे, मोरिल, गोल्ड इन तीनों के द्वारा 1963 में ज्योग्राफी ऑफ ट्रांसपोर्ट नामक किताब लिखी गई। इन तीनों विद्वानों ने घाना व नाइजीरिया का जो परिवहन विकास था या जो परिवहन मॉडल था उसका अच्छे तरीके से अध्ययन किया, ठीक है। टोपे, मोरिल, गोल्ड ने घाना व नाइजीरिया के परिवहन विकास का अध्ययन किया और उसके आधार पर उन्होंने क्या किया, परिवहन विकास मॉडल बनाया, ठीक है। और उस परिवहन विकास मॉडल को इन्होंने अपनी किताब ज्योग्राफी ऑफ ट्रांसपोर्ट में प्रतिपादित किया, ठीक है। यह मॉडल घाना व नाइजीरिया के साथ साथ ब्राजील, जिम्बाब्वे और मलाया के अध्ययन पर आधारित था।
ठीक है, टोफे मोरिल गोल्ड जो टी एम जी का मॉडल है, जो टी एम जी मॉडल है, वो घाना, नाइजीरिया, इसके साथ साथ ब्राज़ील, जिम्बाब्वे और मलाया, इनके अध्ययन पर भी आधारित था, लेकिन मुख्य रूप से वो घाना और नाइजीरिया के अध्ययन के ऊपर आधारित था। तो ये आपको अच्छे तरीके से पता होना चाहिए कि जो टी एम जी मॉडल है वो घाना व नाइजीरिया के अध्ययन के ऊपर आधारित था। थोड़ा बहुत अध्ययन टी एम जी के द्वारा जिम्बाब्वे, ब्राज़ील और मलाया का भी किया गया था। यह मॉडल विकासशील देशों के परिवहन विकास को समझने, पूर्वानुमान लगाने व नियोजन में सहायक होता है। ठीक है, जो टी एम जी मॉडल है ये विकासशील देशों के परिवहन विकास को, जो विकासशील देश है जिनमें परिवहन का विकास हो रहा है, उसको समझने, उसका पूर्वानुमान लगाने, उसका नियोजन करने में क्या होता है, सहायक होता है, हेल्पफुल रहता है। इस मॉडल में परिवहन जाल विकास की टोटल छह अवस्थाओं को समझाया गया है। इन्होंने बताया कि जो परिवहन जाल होता है या जो परिवहन जाल का विकास होता है उसकी टोटली कुल मिलाकर छह अवस्थाएँ होती हैं। ठीक है, अब इनके द्वारा जो छह अवस्थाएँ बताई गई हैं इनको हम अच्छे तरीके से समझते हैं एक एक करके। तो देखो यहाँ पर आपको टी एम जी मॉडल कहते हैं टेफे, मोरिल और गोल्ड के परिवहन विकास मॉडल को। ये मॉडल टी एम जी के द्वारा एक किताब लिखी गई ज्योग्राफी ऑफ ट्रांसपोर्ट। ठीक है, इसमें इन्होंने अपना टी एम जी मॉडल दिया। ठीक है, ये जो टी एम जी मॉडल था, टी एम जी के द्वारा जो दिया गया था, ये घाना व नाइजीरिया के अध्ययन के ऊपर आधारित था। घाना, नाइजीरिया व ब्राजील, जिम्बाब्वे, मलाया, इनका भी इसमें अध्ययन किया गया था। ठीक है, यह मॉडल विकासशील देशों के परिवहन विकास को समझने में, उनका पूर्वानुमान लगाने में और नियोजन करने में सहायक होता है। इस मॉडल में परिवहन जाल के विकास की टोटल छह अवस्थाओं को दर्शाया गया है। अब हम एक एक करके अच्छे तरीके से समझते हैं। सबसे पहली अवस्था होती है जिसको हम प्रकीर्णित पतन अवस्था कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रकीर्णित पतन अवस्था कहते हैं। तो सबसे पहले जो पहली अवस्था है उसके बारे में हम अच्छे तरीके से समझते हैं कि जो पहली अवस्था है उसका नाम है प्रकीर्णित पतन अवस्था। परिवहन जाल के विकास का प्रारंभिक अवस्था है ये। ठीक है भाई, इन्होंने टोटल छह अवस्थाओं की बात की। तो जो प्रकीर्णित पतन अवस्था है ये परिवहन जाल के विकास की पहली अवस्था है। इस अवस्था में अनेक छोटे पतनों का विकास हुआ, साथ ही प्रकीर्णित व्यापार केंद्र भी विकसित होने लगे। ठीक है, प्रत्येक पतन छोटा व सीमित पृष्ठ प्रदेश होता था। <coughs> ठीक है, अब देखो पहली अवस्था में क्या हुआ, जो प्रकीर्णित पतन अवस्था, अब इसके नाम से ही हम समझ सकते हैं। सेटलमेंट ज्योग्राफी में मैंने प्रकीर्णित का मतलब आपको बहुत अच्छे तरीके से समझाया था। प्रकीर्णित का मतलब होता है बिखरा हुआ। ठीक है, जैसे एक यहाँ पर, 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 इसको हम क्या कह सकते हैं, प्रकीर्णित कह सकते हैं, क्योंकि ये बिखरा हुआ है चारों तरफ। ठीक है, पतन का मतलब हो गया पतन, पोर्ट। ठीक है, तो इस अवस्था को हम बिखरे हुए पोतों की, पोर्ट की अवस्था भी कह सकते हैं, या बिखरे हुए बंदरगाहों की अवस्था भी कह सकते हैं, या बिखरे हुए पत्तनों की अवस्था भी कह सकते हैं। ठीक है, तो अब देखो जो प्रकीर्णित पतन अवस्था थी यह परिवहन के जाल के विकास की पहली अवस्था थी। इसमें बहुत सारे छोटे-छोटे पत्तनों का या पोर्टों का या बंदरगाहों का विकास हुआ, बिल्कुल छोटे-छोटे बंदरगाहों का विकास हुआ। साथ ही प्रकीर्णित व्यापार केंद्र भी विकसित हुए। प्रकीर्णित का मतलब होता है बिखरे हुए, जैसे एक व्यापार केंद्र यहाँ पर होगा, एक व्यापार केंद्र यहाँ पर होगा, एक व्यापार केंद्र ये हो गया। भाई जो पहली अवस्था थी इसमें जो पोर्ट है, बंदरगाह, वो भी बिखरे हुए हैं इस तरीके से, ठीक है, दूर दूर अव्यवस्थित तरीके से बंदरगाह बन गए। अब इन बंदरगाहों के निकट क्या हो गए, व्यापार केंद्र बन गए बिखरे हुए। ठीक है, तो जो पहली अवस्था थी इसमें व्यापार केंद्र भी बिखरे हुए थे, तो इसमें जो बंदरगाह थे वो भी बिखरे हुए थे। भाई व्यापार केंद्र कहाँ पर बनेगा, जहाँ पर बंदरगाह होगा, या बंदरगाह कहाँ पर बनेगा, जहाँ पर व्यापार केंद्र होगा। ठीक है, पहली अवस्था थी, यदि हम बंदरगाहों को बिखरा हुआ मानते हैं तो व्यापार केंद्र भी बिखरे हुए होंगे, और यदि हम व्यापार केंद्रों को बिखरा हुआ मानते हैं तो बंदरगाह भी बिखरे हुए होंगे। तो पहली अवस्था में जो बंदरगाह और जो व्यापार केंद्र थे वो बिखरे हुए थे। ठीक है, जो बंदरगाह थे वो बिल्कुल छोटे-छोटे थे। जब छोटे बंदरगाह हैं तो उनका पृष्ठ प्रदेश भी बिल्कुल छोटा और सीमित तो होगा। ठीक है, तो जो प्रकीर्णित पतन की अवस्था है ये परिवहन के विकास की पहली अवस्था है। इसमें बहुत सारे छोटे-छोटे बंदरगाहों का विकास हुआ जिनका पृष्ठ प्रदेश बिल्कुल छोटा था और बिल्कुल सीमित था, मतलब बहुत बड़े लेवल पर काम नहीं कर रहे थे। जैसे छोटे एरिया से सामान को लाया गया जहाज़ों के माध्यम से, ठीक है, और फिर थोड़ा बहुत स्टोर किया गया, क्योंकि ये इतने बड़े बंदरगाह नहीं थे कि यहाँ पर स्टोर करने की बहुत बड़ी फैसिलिटी हो, बहुत बड़े बड़े जहाज़ चल रहे हो। नहीं भाई, छोटा बंदरगाह था, छोटी छोटी जहाज़ें चलती थी, कम दूरी से कम मात्रा में सामान को लाया जाता था, उसको कम मात्रा में सेल आउट कर दिया जाता था। भाई बड़ा बंदरगाह होगा तो बहुत दूर से बड़े जहाज भर कर आएँगे, माल बड़ी मात्रा में आएगा, फिर उसको बंदरगाह पर उतारा जाएगा तो उसके लिए बड़ी मात्रा में स्टोरेज की व्यवस्था चाहिए, फिर उस माल को बड़े जहाज़ों में भेज भरकर वापस भेजा जाएगा। ये कब होगा, जब बंदरगाह बहुत बड़े आकार के होंगे। यहाँ पर बंदरगाह छोटे आकार के थे, मतलब छोटे क्षेत्र से कम दूरी से कम मात्रा में जहाज़ों में सामान लेके आया जा रहा है, छोटी छोटी जहाज़ों से, ठीक है, छोटी मात्रा में उस सामान को उतारा जा रहा है, ठीक है ना। छोटे बंदरगाह है तो छोटी जहाज चल रही है, कम दूरी से सामान आ रहा है, उसको बंदरगाह पर उतारा जा रहा है, कम सामान है तो स्टोरेज की कैपेसिटी भी कम चाहिए, ठीक है, फिर उसको छोटी जहाज़ों में भरकर भेजा जा रहा है।
ठीक है, उसके बाद हम निवेश मार्ग अवस्था के बारे में डिस्कस करते हैं, जो कि दूसरी अवस्था है। ठीक है, निवेश मार्ग अवस्था, इसको हम दूसरी अवस्था कहेंगे। इस अवस्था में पत्तनों से मार्ग विकसित होने लग गए। ठीक है, पत्तनों को आंतरिक स्थलों से जोड़ा जाने लग गया। अब क्या हुआ प्यारे साथियों, जो ये अवस्था है, जैसे इसमें ये बंदरगाह थे, एक बार मैं पढ़ ले, पढ़ के आपको बता देता हूँ, फिर अच्छे तरीके से समझाऊँगा। आर्थिक विकास के संकेंद्रण के कारण मुख्य पतन छोटे पत्तनों के पृष्ठ प्रदेशों का आकार विस्तृत करने लगते हैं। इस अवस्था में पोषक मार्ग विकसित होने लगते हैं जो खनन बस्तियों, आबादी केंद्रों व बंदरगाहों को जोड़ते हैं। ठीक है, आंतरिक व्यापारिक केंद्रों की अपेक्षा बंदरगाह अधिक विकसित होते हैं। अब देखो दूसरी अवस्था में क्या होता है। पहली अवस्था में क्या था, व्यापार केंद्र भी बिखरे हुए छोटे थे, साथ ही साथ जो बंदरगाह भी छोटे थे, कम मात्रा में सामान लाया जा रहा था, कम मात्रा में स्टोरेज की कैपेसिटी थी और कम मात्रा में सामान को छोटी जहाज़ों से भरकर वापस भेजा जा रहा था। दूसरी अवस्था में क्या हुआ, जैसे ये बंदरगाह बने हुए हैं, ठीक है, अभी ये जो बंदरगाह थे ना, यहाँ से मार्ग विकसित हुए, या तो कोई खनन क्षेत्र के लिए मार्ग बन गया, ठीक है, या किसी कस्बे को जोड़ने वाला मार्ग बन गया। ठीक है, अब मैं इसी से एक एग्जाम्पल लेता हूँ। जैसे ये बंदरगाह है, ठीक है, इस बंदरगाह से दो सड़क निकल गई, जिसमें एक सड़क तो ऐसे एरिया को जा रही है जहाँ पर खनन क्षेत्र हो सकता है, कोयले का हो, हो सकता है पेट्रोलियम का हो, ठीक है, हो सकता है तांबे का हो, किसी का भी खनन क्षेत्र उसको जोड़ रही है। ठीक है, एक रास्ता चला गया उस एरिया की ओर जहाँ पर लोग रहते हैं, कस्बा है बहुत बड़ा। अभी ये बंदरगाह कस्बे के द्वारा भी जुड़ गया, ठीक है, और ये बंदरगाह किसके द्वारा जुड़ गया, खनन क्षेत्र के साथ भी जुड़ गया। अब ये खनन क्षेत्र के साथ जुड़ा है, मतलब यहाँ से उस खनन क्षेत्र से जो खनिज पैदा किया जा रहा है, ठीक, कच्चे माल के रूप में, उसका क्या होगा, इंपोर्ट होगा और उसका एक्सपोर्ट होगा। यहाँ से इस खनन क्षेत्र से क्या होगा, उस खनिज को निकाला जाएगा, ट्रकों के ट्रेनों के माध्यम से इस बंदरगाह तक पहुंचाया जाएगा। फिर यहाँ पर ये जो कच्चा माल जो ट्रेनों से या ट्रकों के माध्यम से बंदरगाह तक पहुंचा है, इसको बड़ी जहाज़ों में भरा जाएगा और फिर इसको बहुत दूर तक दूसरे देशों में लेकर जाया जाएगा या दो बहुत दूर तक फैक्ट्रियों तक पहुंचाया जाएगा। ठीक है, तो अभी इस मामले में क्या होगा प्यारे साथियों, इस मामले में क्या होगा, इस स्थिति में क्या होगा कि जो बंदरगाह है उनका आकार क्या होगा, बड़ा होगा, क्योंकि बड़े आकार की जहाजें चलेंगी। ठीक है, साथ ही साथ अब ये जो बंदरगाह था वो कस्बे के साथ भी जुड़ गया। कस्बे के साथ जुड़ने की वजह से क्या हुआ, ऐसे सामानों का भी व्यापार या परिवहन होने लग गया जो लोगों की आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं। जैसे इस बंदरगाह से गाड़ियाँ आने लग गई, ब्रिटेन में कोई कंपनी थी उसने गाड़ी बनाई, इस बंदरगाह पर भेजी जहाज के माध्यम से, ठीक है, यहाँ पर उतरी वो गाड़ियाँ और फिर ट्रेनों के माध्यम से, ट्रकों के माध्यम से कस्बे में पहुँच गई। कस्बे में जो लोग रह रहे थे उन्होंने उस गाड़ियों को खरीदना शुरू कर दिया। ठीक है, तो इस बंदरगाह से जब दो सड़कें निकली, एक खनन क्षेत्र को जोड़ने के लिए और एक आबादी वाले क्षेत्र को जोड़ने के लिए, तो ऑटोमेटिकली यहाँ पर परिवहन ज़्यादा हो गया, आवागमन ज़्यादा हो गया, तो ऑटोमेटिकली बंदरगाह का जो आकार था वो विस्तृत हो गया। ठीक है, यहाँ पर कुछ भी समझने का नहीं है, थोड़ा सा दिमाग लगाओगे ना आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, अदरवाइज आपका कंसेप्ट क्लियर नहीं होगा। ठीक है, तो जो निवेश मार्ग की अवस्था कहते हैं, इसको निवेश मार्ग कह दो चाहे पोषक मार्ग की अवस्था कह दो, दोनों सेम है। ठीक है, चाहे निवेश मार्ग की अवस्था कह दो चाहे पोषक मार्ग की अवस्था कह दो, मतलब इसमें निवेश मार्ग और पोषक मार्ग का मतलब होता है ऐसे मार्ग विकसित हो गए जो अन्य क्षेत्रों को जोड़ रहे हैं। जैसे खनन क्षेत्र को जोड़ने वाला एक रास्ता बन गया जो बंदरगाह को खनन क्षेत्र से जोड़ रहा है, एक ऐसा रास्ता विकसित हो गया जो बंदरगाह को कहाँ से जोड़ रहा है, आबादी वाले क्षेत्र से जोड़ रहा है। तो वो जो रास्ता है उसको हम या तो पोषक मार्ग कह सकते हैं या उसको हम निवेश मार्ग कह सकते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से बंदरगाहों का जो आकार था वो बढ़ता गया। बंदरगाहों का आकार बढ़ रहा है, बड़ी मात्रा में खनिजों का, पदार्थों का, वस्तुओं का आवागमन हो रहा है, तो उससे व्यापार केंद्र भी तुलनात्मक रूप से बड़े होंगे। अब हम तीसरी अवस्था पढ़ते हैं। तीसरी अवस्था में क्या हुआ प्यारे साथियों, फीडर मार्गों का विकास हो गया। देखो पहली अवस्था, पहली अवस्था को हम क्या बोल रहे हैं, प्रकीर्णित पतन अवस्था कह रहे हैं। दूसरी अवस्था को हम निवेश या पोषक मार्ग अवस्था कह रहे हैं। तीसरी अवस्था को हम फीडर मार्ग की अवस्था कह रहे हैं। अब फीडर मार्ग क्या है इसको मैं समझाता हूँ। देखो इस अवस्था में सहायक मार्गों का विकास हुआ जो बंदरगाह को आंतरिक केंद्रों से जोड़ने लग गए। आंतरिक व्यापारिक विस्तार के साथ साथ मध्यवर्ती केंद्र विकसित होने लग गए। जैसे हम एक बार समझते हैं, ये बंदरगाह है, एक बंदरगाह, ये एक बंदरगाह, ठीक है। अब जो दूसरी वाली अवस्था थी, भाई पहली अवस्था में तो केवल इसी तरीके से बंदरगाह बने थे, बिल्कुल छोटे-छोटे आकार के। दूसरी अवस्था में क्या हुआ था कि ये जो बंदरगाह है ना, इससे एक सड़क निकली थी जो आबादी वाले क्षेत्र को जोड़ रही थी। इस बंदरगाह से एक सड़क निकली जो किसी व्यापार या खनन वाले क्षेत्र को जोड़ रही थी। इस तरीके से एक पोषक मार्ग बन गए, निवेश मार्ग बन गया। अब जो तीसरी अवस्था है जिसमें फीडर मार्गों का विकास हुआ, इसमें क्या हुआ कि ये जो मार्ग थे ना, इसमें भी बहुत सारे अलग-अलग मार्ग बन गए जो अलग-अलग आबादी वाले क्षेत्रों को जोड़ रहे हैं। जैसे ये मार्ग इस आबादी वाले क्षेत्र को जोड़ रहा है, ये इसको जोड़ रहा है, ये इसको जोड़ रहा है, ये इस क्षेत्र को जोड़ रहा है, ये इस क्षेत्र को जोड़ रहा है। अब क्या हुआ, सड़कों का बहुत ज़्यादा तरीके से विकास हो गया। जो मुख्य मार्ग था जो बंदरगाह को आबादी वाले क्षेत्र से जोड़ रहा था, उस मार्ग पर ही बहुत सारे सहायक मार्ग बन गए जो अपने निकटवर्ती दूसरे क्षेत्रों को जोड़ रहे हैं। ठीक है, तो अब ऑटोमेटिकली क्या होगा, परिवहन ज़्यादा होगा। भाई पहले तो केवल इसी क्षेत्र के लोग इस सड़क के माध्यम से बंदरगाह तक पहुँच रहे थे, अब इस क्षेत्र के लोग भी बंदरगाह पर पहुँचेंगे, इस क्षेत्र के लोग भी बंदरगाह तक पहुँचेंगे, इस क्षेत्र के लोग भी बंदरगाह तक पहुँचेंगे, इस क्षेत्र के लोग भी बंदरगाह तक पहुँचेंगे और इस क्षेत्र के लोग भी बंदरगाह तक पहुँचेंगे।
ठीक है, जो बंदरगाह का सामान था उस क्षेत्र में भी, इस क्षेत्र में भी, इस क्षेत्र में भी, इस क्षेत्र में भी, इस क्षेत्र में भी पहुंचाया जाएगा। ठीक है, तो इससे क्या होगा, बंदरगाह पर ऑटोमेटिकली क्या होगा, परिवहन ज़्यादा होगा, आवागमन ज़्यादा होगा, तो ऑटोमेटिकली जो बंदरगाह का आकार है वो धीरे धीरे बढ़ता हुआ जाएगा। बंदरगाह पर जो व्यापार के केंद्र बने हुए हैं उनका भी आकार बढ़ता जाएगा। ठीक है, और बंदरगाह का जो विस्तार है वो प्रदेश के आंतरिक भागों में होने लग जाएगा। ठीक है भाई, पहले तो केवल आंतरिक विस्तार इस मुख्य केंद्र तक ही हुआ था, लेकिन अब इन क्षेत्रों में भी क्या हो गया, बंदरगाह का आंतरिक विस्तार होने लग गया। ठीक है, मतलब बंदरगाह के माध्यम से जो वस्तुएँ आ रही हैं उनको इस क्षेत्र में भी पहुंचाना शुरू कर दिया गया। ठीक है, तो फीडर मार्ग में क्या था कि जो मुख्य मार्ग था उसमें बहुत सारे छोटे-छोटे मार्ग बन गए जो अपने निकटवर्ती क्षेत्रों को मुख्य मार्ग से जोड़ रहे हैं और जिसके माध्यम से वो बंदरगाह से जुड़ पा रहे हैं। उसके बाद आता है चौथी अवस्था, अंतर संबंधों की शुरुआत या संबद्धता या संपर्क में वृद्धि हो गई चौथी अवस्था में। अब इसमें क्या होता है, किस तरीके से होता है, इस अवस्था में संबद्धता और संपर्क अधिक बढ़ा, कुछ क्षेत्रों में मार्गों की सघनता में वृद्धि हुई, मध्यवर्ती केंद्र नाभिक केंद्र नोड्स के रूप में विकसित होने लग गए, बंदरगाहों में पार्श्विक संपर्क अधिक होने लग गया। अब इसमें क्या हो गया प्यारे साथियों, अब देखो इसमें इस अवस्था में संबद्धता और संपर्क बहुत जबरदस्त तरीके से बढ़ने लग गया। ठीक है, कुछ क्षेत्रों में मार्गों की सघनता में वृद्धि होने लग गई। ठीक है, कुछ क्षेत्र थे जिसमें मार्ग बहुत जबरदस्त तरीके से बढ़ने लग गए, मध्यवर्ती केंद्र नाभिक केंद्र के रूप में विकसित होने लग गए। ठीक है, बंदरगाहों में पार्श्विक संपर्क अधिक होने लग गया। अब मैं इसको अच्छे तरीके से समझाता हूँ। भाई पहली अवस्था में क्या था, केवल इस तरीके से बंदरगाह बने थे। दूसरी अवस्था में, एक मिनट, पहली अवस्था में इस तरीके से बंदरगाह बने थे। दूसरी अवस्था में क्या हुआ, इन बंदरगाहों के द्वारा इन कस्बों को जोड़ा गया था। ठीक है, तीसरी अवस्था में क्या था कि इस तरीके से सहायक रास्ते बन गए थे। अब चौथी इस अवस्था में क्या हो रहा है, जो चौथी अवस्था है उसमें अंतर संबंधों की शुरुआत हो रही है, संबद्धता हो रही है, संपर्क में वृद्धि हो रही है, और जो मध्यवर्ती केंद्र है ना वो नोड्स के रूप में विकसित हो रहे हैं। अब यहाँ पर प्यारे साथियों मध्यवर्ती केंद्र कौन सा है, जैसे ये हो गया, ये हो गया मध्यवर्ती केंद्र। अब ये नोड्स के रूप में विकसित हो रहे हैं। नोड्स के रूप में विकसित होने का मतलब है ये जो मध्यवर्ती केंद्र है ना, यहाँ से मार्ग विकसित हो रहे हैं। ठीक है, अब ये जो मध्यवर्ती केंद्र है ना, ये क्या बन गया, एक व्यापार का बड़ा केंद्र बन गया। ठीक है, अब यहाँ से अलग-अलग क्षेत्रों को जोड़ा जा रहा है। जैसे इस मध्यवर्ती केंद्र से एक रास्ता निकला जो इस क्षेत्र को जोड़ रहा है, ये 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 इस क्षेत्र को जोड़ रहा है। ठीक है, अब लोग कैसे जुड़ रहे हैं, बंदरगाह से सामान आ रहा है, डायरेक्टली यहाँ पर पहुँच रहा है, यहाँ से फिर इन क्षेत्रों में उस सामान को पहुँचाया जा रहा है। ठीक है, अब इसमें भी अलग-अलग रास्ते निकल गए इस तरीके से।
ठीक है, तो अब वो जो मध्यवर्ती केंद्र था ना, वो क्या बन गया, एक नोड्स बन गया, मतलब व्यापार का एक बड़ा केंद्र बन गया। ठीक है, जहाँ पर बंदरगाह के द्वारा लाए गए सामान का बड़ी मात्रा में स्टोर किया जा रहा है और फिर उसको अपने निकटवर्ती जो भी क्षेत्र है उसमें उसका क्या किया जा रहा है, बड़े लेवल पर वितरण किया जा रहा है। ठीक है, और इस तरीके से पार्श्विक विकास होने लगा है। पार्श्विक विकास का मतलब हम कह सकते हैं क्षैतिज विकास। ठीक है, तो भाई क्षैतिज विकास ही होने लग गया, यहाँ तक लोग सुविधाओं का लाभ उठाने लग गए। अब हम पांचवी अवस्था के बारे में डिस्कस करते हैं, पूर्ण अंतर संबंधों का उदय। ठीक है, अब पूर्ण अंतर संबंधों का उदय का मतलब क्या हुआ उसको हम अच्छे से समझते हैं। इस चरण में फीडर नेटवर्क बंदरगाह प्रमुख अंतर्देशीय केंद्रों व मुख्य लाइन नोड्स के सहारे संपर्क क्षेत्रों व अंतर संबंधों का विस्तार होता है। निवेश ट्रंक, ट्रंक मार्ग के साथ साथ छोटे केंद्र विकसित होने लगते हैं तथा मार्गों पर स्थित कुछ केंद्रों की भांति आंतरिक केंद्रों पर पोषक मार्ग विकसित होने लगते हैं। जैसे जैसे अंतर संबंध बढ़ने लगता है वैसे वैसे विशिष्टीकरण व नगरीय केंद्रों में बाजार के विस्तार की प्रतिस्पर्धा तीव्र गति से बढ़ने लगती है। ठीक है, अब इसको भी हमने इस तरीके से डायग्राम के माध्यम से आपको समझाने का प्रयास किया। ठीक है, अब जैसे यहाँ पर हम मानते हैं ये एक बंदरगाह है, समझने की कोशिश करना, यहाँ पर ये दो बंदरगाह हैं। ठीक है, ये क्या है, ये मध्यवर्ती केंद्र है। ठीक है, जो चौथी अवस्था में क्या हो गया था, विस्तारित हो गया था, एक बड़ा व्यापार का केंद्र बन गया था। ठीक है, और धीरे धीरे विकास हुआ जिसकी वजह से एक और भी आगे मध्यवर्ती केंद्र बन गया। ठीक है, अब ये जितने भी मध्यवर्ती केंद्र है ना, यहाँ से पोषक मार्ग निकल गए। ठीक है, पोषक मार्ग निकल गए मतलब यहाँ से छोटे-छोटे इस तरीके से मार्ग निकल गए। ठीक है, जो अपने निकटवर्ती क्षेत्र को जोड़ने का काम कर रहे हैं। ठीक है, इस तरीके से मार्ग निकलने लग गए और ये अपने निकटवर्ती क्षेत्र को आपस में जोड़ने लग गए इस तरीके से। ठीक है, और भाई जो परिवहन जाल था वो इतना इस तरीके से विकसित हो गया कि ये जो जितने निवेशक मार्ग निकल रहे थे कहाँ से, मध्यवर्ती केंद्रों से, ये आपस में मिलना शुरू हो गए। जैसे ये मार्ग इस मार्ग से मिल गए, ये मार्ग इस मार्ग से मिल गया, ये मार्ग इस मार्ग से मिल गया। ठीक है, तो इस तरीके से जितने भी मध्यवर्ती केंद्र थे वो इनडायरेक्टली व डायरेक्टली रूप से आपस में जुड़ने लग गए। जैसे डायरेक्टली तो ये जुड़ गए आपस में इस मार्ग के द्वारा, ठीक है, और इनडायरेक्टली इन अन्य मार्गों के द्वारा आपस में वो जुड़ने लग गए। ठीक है, अब उसके बाद हम जो छठी अवस्था है उसको हम समझते हैं। छठा चरण प्राथमिकता। छठा चरण क्या होता है, उच्च प्राथमिकता वाले मार्गों की संख्या मुख्य मार्गों को विकसित करना। ठीक है, उच्च प्राथमिकता वाले मार्गों की संख्या मुख्य मार्गों को विकसित करना। इस चरण में अर्थव्यवस्था अधिक विकसित व एकीकृत होती है। सभी बड़े व छोटे केंद्र आपस में जुड़ जाते हैं तथा कई उच्च प्राथमिकता वाले सड़क मार्ग विकसित हो जाते हैं।
ठीक है, अब जैसे यहाँ पर प्यारे साथियों एक सड़क मार्ग ये विकसित हो गया, एक ये विकसित हो गया, ठीक है, एक ये विकसित हो गया, एक ये सड़क मार्ग विकसित हो गया, ठीक है। इस तरीके से इसके अलावा एक ये सड़क मार्ग विकसित हो गया, एक ये विकसित हो गया, एक ये विकसित हो गया, एक ये सड़क मार्ग विकसित हो गया। तो इस तरीके से अब यहाँ पर क्या हो गया कि जो बाजार है, जो क्षेत्र है या जो मार्केट है वो, या फिर जो अर्थव्यवस्था है वो बहुत ज़्यादा विकसित हो गई, बहुत ज़्यादा एकीकृत हो गई। सभी बड़े व छोटे केंद्र थे वो आपस में जुड़ गए, ठीक है। कोई भी ऐसा छोटा व बड़ा केंद्र नहीं बचा जो अपने दूसरे केंद्रों के साथ नहीं जुड़ा हुआ, मतलब सभी जो केंद्र थे वो छोटे बड़े मार्केटों के साथ जुड़ गए तथा कई उच्च प्राथमिकता वाले सड़क मार्ग विकसित हो गए। तो टोटली कुल मिलाकर इस तरीके से छह अवस्थाएँ हैं। तो मैं एक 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 बार आपको सीक्वेंस वाइज बता देता हूँ। भाई पहली अवस्था को हम प्रकीर्णित अवस्था या प्रकीर्णित पतन की अवस्था कहते हैं। दूसरे में पोषक व निवेश मार्ग की अवस्था कहते हैं। तीसरे में फीडर मार्गों का विकास हो गया। चौथी में अंतर संबंधों की शुरुआत हो गई, या संबंधता या संपर्क की शुरुआत हो गई। पांचवी अवस्था में पूर्ण अंतर संबंधों का उदय हो गया और छठी अवस्था में उच्च प्राथमिकता वाले मार्गों की संख्या मुख्य मार्गों को विकसित करने लग गए, ठीक है। अंतर संबंध अवस्था में जो विकसित मार्ग स्थानिक प्रतिस्पर्धा के फलस्वरूप उच्च प्राथमिकता वाले मार्ग बनते हैं, वो इस अवस्था में उच्च गुणवत्ता वाले भारी यातायात युक्त सर्वाधिक व्यस्त मार्ग बन जाते हैं। अलोवा ने टीएमजी मॉडल का पश्चिमी अफ्रीका के ग्रामीण क्षेत्र में प्रयोग किया था, ठीक है। अब ये भी आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से ध्यान में रखना है कि जो अलोवा महोदय है ना, इनके द्वारा टीएमजी मॉडल का प्रयोग किया गया था कहाँ पर, पश्चिमी अफ्रीका का जो ग्रामीण क्षेत्र था वहाँ पर, ठीक है। तो अलोवा महोदय ने टीएमजी मॉडल का पश्चिमी अफ्रीका का जो ग्रामीण क्षेत्र था उसमें इसका बिल्कुल अच्छे तरीके से प्रयोग किया था। तो टीएमजी मॉडल आपको अच्छे तरीके से समझ में आया कि नहीं आया? इनके द्वारा ये जो टोटल छह अवस्थाएँ बताई गई थी ये आपको अच्छे तरीके से समझ में आई कि नहीं आई? साथ ही साथ आपको जल्दी जल्दी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है कि जो मैंने डायग्रामों के माध्यम से आपको समझाने का प्रयास किया वो आपको अच्छे तरीके से समझ में आया कि नहीं आया। भाई यहाँ पर आप छह अलग अलग डायग्राम बनाकर इसको समझ सकते हैं इस तरीके से। जैसे पंद्रह पर दो पोर्ट बने, फिर दूसरी अवस्था में क्या हुआ, आंतरिक केंद्र बन गए, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हो गया, सहायक मार्ग बनने लग गए, ठीक है। अब ये जो आंतरिक केंद्र थे ये और भी ज़्यादा विकसित होने लग गए, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हो गए, आंतरिक मार्ग बन गए, ठीक है। अब ये जो आंतरिक मार्ग थे ये आपस में जुड़ना शुरू हो गए, फिर उच्च प्राथमिकता वाले केंद्र बन गए इस तरीके से, ठीक है। उच्च प्राथमिकता वाले केंद्र किस तरीके से बन गए, इस तरीके से बन गए।
ठीक है, जो छोटे बड़े नोड थे वो आपस में जुड़ना शुरू हो गए। ठीक है, कोई भी ऐसा एरिया नहीं बचा या कोई भी ऐसा केंद्र नहीं बचा जो आपस में बिना जुड़ा हुआ बचा हो। सभी के सभी जो छोटे बड़े केंद्र थे वो आपस में जुड़ना शुरू हो गए। और जो टी एम जी मॉडल है इसका पश्चिमी अफ्रीका के ग्रामीण क्षेत्र में किसके द्वारा उपयोग किया गया था? एलोवा महोदय के द्वारा। ठीक है ना, तो टोटली कुल मिलाकर ये सारा सब कुछ आपको अच्छे तरीके से समझ में आ ही गया होगा। अब हम थोड़ा आगे डिटेल से डिस्कस करते हैं पीटर आर गोल्ड के मॉडल के बारे में। ठीक है, अब ये जो पीटर आर गोल्ड का मॉडल है ये एक अमेरिकन भूगोलवेत्ता थे। सबसे पहले तो आपको ये पता होना ही चाहिए कि पीटर आर गोल्ड कौन थे। तो ये एक अमेरिकन ज्योग्राफर थे। कौन थे? एक अमेरिकन ज्योग्राफर थे। मात्रात्मक क्रांति के ये बहुत बड़े समर्थक थे। किसके? मात्रात्मक क्रांति के बहुत बड़े समर्थक थे। अब इनके द्वारा कुछ किताबें लिखी गई हैं जिनके बारे में हम डिस्कस करते हैं। देखो, पीटर आर गोल्ड महोदय के द्वारा जो किताबें लिखी गई हैं उनके बारे में वैसे मैंने आपको कल वाली क्लास में भी बता दिया था। ठीक है, जो हमारी कल वाली क्लास हुई थी ना उसमें भी मैंने आपको अच्छे से समझा दिया था जब मैंने ज्योग्राफर पढ़ाए थे आपको। देखो, पीटर आर गोल्ड महोदय के द्वारा स्पेशल डिफ्यूजन किताब लिखी गई थी, द ज्योग्राफी एट वर्क किताब लिखी गई थी, people in the performance space ये किताब लिखी गई थी, मेटल मैप जो किताब है वो गोल्ड और व्हाइट के द्वारा लिखी गई थी। ठीक है, तो गोल्ड और व्हाइट दोनों महोदय ने मिल-, मिलकर एक किताब लिखी जिसका नाम था मेंटल मैप। ठीक है, स्पेशल ऑर्गेनाइजेशन जो किताब थी वो एडम्स, एबलर और गोल्ड महोदय के द्वारा लिखी गई थी। डिफ्यूजिंग ज्योग्राफी है जो क्लिफ गोल्ड और थ्रिफ्ट महोदय के द्वारा लिखी गई थी। बिकमिंग एक ज्योग्राफर जो किताब है वो गोल्ड महोदय के द्वारा लिखी गई थी। ठीक है ना, अब देखो ये सारी किताबें आपको याद होनी चाहिए। आप कहो कि इनमें से कुछ इंपॉर्टेंट बताओ तो वो नहीं बता पाऊंगा क्योंकि ये सभी के सभी इंपॉर्टेंट हैं, इन सभी को आपको याद करना ही पड़ेगा। ठीक है, तो जो पीटर आर गोल्ड महोदय इनके द्वारा special diffusion, the geography at work, people in the performance space, mental map जो कि गोल्ड और व्हाइट के द्वारा लिखी गई किताब है, सबसे ज़्यादा बार यहाँ से क्वेश्चन बन चुका है। स्पेशल ऑर्गेनाइजेशन है जो एडम्स, एबलर और गोल्ड के द्वारा लिखी गई है। डिफ्यूजिंग ज्योग्राफी है जो कि क्लिफ गोल्ड और थ्रिफ्ट के द्वारा लिखी गई है। बिकमिंग एक ज्योग्राफी है। ठीक है, तो ये टोटली कुल मिलाकर सात किताबें हैं जो गोल्ड महोदय के द्वारा लिखी गई है। अब हम इनको थोड़ा सा अच्छे तरीके से समझ लेते हैं ताकि ये भी आपको अच्छे से समझ में आ जाए। ठीक है, अब देखो एक एक करके। इन्होंने 1966 में परिवहन विकास से संबंधित स्थानिक विस्तार मॉडल का प्रतिपादन किया, स्पाइटल एक्सप्लोरेशन मॉडल का प्रतिपादन किया। ठीक है, तो जो पीटर आर गोल्ड महोदय हैं इनके द्वारा स्थानिक विस्तार मॉडल का प्रतिपादन किया गया था। किसका प्रतिपादन किया गया था? स्थानिक विस्तार मॉडल का प्रतिपादन किया गया था। ये जो मॉडल था ना वो यादृच्छिक उपागम को प्रस्तुत करता है। किसको प्रस्तुत करता है? यादृच्छिक उपागम को प्रस्तुत करने का काम करता है ये वाला मॉडल।
यह संसाधनों, प्राकृतिक बाधाओं व आपदाओं वाले प्रदेश, ठीक है, यह मॉडल देखो, यह मॉडल क्या है, यादृच्छिक उपागम को प्रस्तुत करता है। किसको प्रस्तुत करता है? यादृच्छिक उपागम को प्रस्तुत करता है। यह संसाधन प्राकृतिक बाधाओं व आपदाओं वाले किसी प्रदेश में जहां पर्यावरणीय गुणवत्ता को संभार रेखाओं द्वारा दर्शाया गया है, वहां परिवहन तंत्र के विकास के लिए खोज सिद्धांत का अनुकरण करता है। अब देखो, मैं इसको थोड़ा समझाने का प्रयास करता हूँ। यह मॉडल यादृच्छिक उपागम को प्रस्तुत करता है, ठीक है। जो गोल्ड का स्थानिक विस्तार मॉडल है ना, ये यादृच्छिक उपागम को प्रस्तुत करता है। यह संसाधनों, प्राकृतिक बाधाओं व आपदाओं वाले किसी प्रदेश में जहां पर पर्यावरणीय गुणवत्ता को संभार रेखाओं के द्वारा दर्शाया गया हो, वहां परिवहन तंत्र के विकास के लिए खोज सिद्धांत का क्या करता है, अनुकरण करता है। विकासकर्ता का उद्देश्य पूर्व में प्रयोग में नहीं लाए गए प्रदेश में संसाधन का दोहन करना, वह वह इस प्रदेश को सड़क मार्गों द्वारा जोड़ता है। इनके अनुसार किसी क्षेत्र में परिवहन विकास चरणबद्ध रूप में होता है। पारिस्थितिक गुणवत्ता की संभार रेखाएं इस मॉडल से संबंधित हैं। अब देखो, यहाँ पर आपको बहुत कुछ याद नहीं करना है, ठीक है। जो स्थानिक विस्तार मॉडल है वो किसके द्वारा दिया गया? पीटर आर गोल्ड महोदय के द्वारा 1966 में दिया गया। अब यहाँ पर जो सबसे दो महत्वपूर्ण स्टेटमेंट वो ये दोनों हैं, ठीक है, कि इनके अनुसार किसी क्षेत्र में परिवहन विकास चरणबद्ध रूप में होता है, ठीक है। इन्होंने कहा कि भाई किसी भी क्षेत्र में जो परिवहन का विकास है ना, वो किस तरीके से होता है, चरणबद्ध तरीके से होता है, बिल्कुल सीक्वेंस के अकॉर्डिंग होता है। दूसरा, पारिस्थितिकी गुणवत्ता को संभार रेखा इसी से संबंधित है। जो पारिस्थितिक गुणवत्ता की जो संभार रेखाएं हैं ना, वो भी इस स्थानिक विस्तार मॉडल से संबंधित है। तो जो स्थानिक विस्तार मॉडल है ये पीटर आर गोल्ड महोदय के द्वारा 1966 में दिया गया था। इनके अनुसार किसी क्षेत्र में परिवहन का जो विकास है वो बिल्कुल चरणबद्ध तरीके से होता है। क्या से होता है? चरणबद्ध तरीके से होता है, स्टेप बाय स्टेप सीक्वेंस से होता है, ठीक है। पारिस्थितिकी गुणवत्ता की संभार रेखाएं इस मॉडल से संबंधित होती हैं। पहली अवस्था के बारे में डिस्कस करें, इसमें भी कुछ अलग-अलग अवस्थाओं की बात की गई। इस अवस्था में पूंजी का निवेश उन सड़कों में होता है जो संसाधन प्रदेश को निकटवर्ती पत्तन से सीधे जोड़ती हैं, ठीक है। भाई स्थानिक विस्तार का जो मॉडल है इसमें क्या होता है, जो पहली अवस्था है ना, पहली अवस्था में पूंजी को उन सड़कों के ऊपर खर्च किया जाता है जो सड़कें संसाधन प्रदेश को अपने निकटतम पतन के द्वारा जोड़ती हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर हम बात करें, ये एक संसाधन प्रदेश होगा, ये एक संसाधन प्रदेश हो गया और यहाँ पर कोई बंदरगाह हो गया। तो अब ये दो सड़कें हैं ना, ये ऐसी सड़कें हैं जो डायरेक्टली इन संसाधन प्रदेश को कहाँ से जोड़ रही हैं, अपने निकटवर्ती पतन से जोड़ रही हैं।
तो पहली अवस्था में पीटर आर गोल्ड महोदय ने कहा कि पहली अवस्था में पूंजी को वहाँ पर खर्च किया जाता है, या पहली अवस्था में पूंजी को उन सड़कों के ऊपर खर्च किया जाता है जो सड़कें संसाधन प्रदेश को बंदरगाहों के द्वारा सीधे जोड़ती हैं। ठीक है, दूसरी अवस्था के बारे में हम डिस्कस करते हैं। इस अवस्था में समय के साथ साथ संसाधन दोहन का क्षेत्र बढ़ने लगता है, सड़कों का आंतरिक क्षेत्र में विस्तार होने के साथ ही गुणवत्ता में भी सुधार होने लगता है। अब क्या होता है प्यारे साथियों, दूसरी अवस्था में क्या होता है, लगातार सड़कों का विस्तार होता जाता है। जो सड़कें पहले केवल संसाधन प्रदेश और बंदरगाहों को जोड़ रही थी, अब बहुत सारी ऐसी सड़कों का विकास हो गया जो उन बंदरगाहों को किससे जोड़ रही हैं, उस प्रदेश के आंतरिक भाग से जोड़ रही हैं। सपोज that ये एक बंदरगाह है, ठीक है, ये क्या है, एक बंदरगाह है। अब इस बंदरगाह से ये सड़क निकल गई, इसमें एक सड़क निकल गई जो इन दो गांवों को जोड़ रही है, ठीक है। यहाँ पर एक सड़क निकल गई, एक सड़क इस गांव को जोड़ रही है, एक सड़क इस गांव को जोड़ रही है। फिर यहाँ से एक सड़क निकल गई जो इस गांव को जोड़ रही है, इस गांव को जोड़ रही है, इस गांव को जोड़ रही है। मतलब इस तरीके से क्या हो गया, अब अन्य जिसको हम निवेशक मार्ग या फिर हम जिसको क्या कह सकते हैं, पोषक मार्ग कह सकते हैं, तो बहुत सारे निवेश व पोषक मार्गों का विकास हो गया। अब जो सड़कें हैं वो केवल संसाधन प्रदेश को बंदरगाह से जोड़ने का काम नहीं कर रही, अब सड़कें हैं जो उस प्रदेश के आंतरिक भाग को बंदरगाह से जोड़ने का काम कर रही हैं। और अब इन सड़कों के माध्यम से क्या हो गया, प्रदेश के आंतरिक भाग में भी परिवहन बहुत ही सुलभ हो गया और बहुत ही अच्छे तरीके से आवागमन शुरू हो गया। तीसरी अवस्था में हम डिस्कस करते हैं। इस अवस्था में पूंजी का निवेश प्रथम दो अवस्थाओं में निर्मित सड़कों के आगे के मार्ग का निर्माण में निवेश होता है। अब प्यारे साथियों क्या हो गया, धीरे धीरे तीसरी अवस्था में क्या हुआ, सड़कों का विस्तार होने लग गया। जो सड़कें पहले छोटे छोटे अपने निकटवर्ती गांवों को जोड़ रही थी, अब उन सड़कों का क्या किया गया, विस्तार किया गया। अब वो सड़कें हैं जो और भी आंतरिक भाग तक फैल गई, ठीक है। जैसे मैं इस सड़क की बात करूं प्यारे साथियों, ये बंदरगाह से एक सड़क निकली हुई थी इस तरीके से, ठीक है। पहले के वाले दूसरी अवस्था में क्या थी, सड़क केवल यहाँ तक थी। अब इस सड़क का विस्तार था ना, गांव के जो बिल्कुल छोटे-छोटे, उस प्रदेश के जो बिल्कुल छोटे-छोटे गांव है ना, उनको भी जोड़ दिए। अब भाई सड़कों का विस्तार इस तरीके से हो गया कि हर एक घर तक सड़क पहुंच गई। जब हर एक घर तक सड़क पहुंच जाएगी तो क्या होगा, प्रदेश के आंतरिक भाग में परिवहन बिल्कुल हंड्रेड परसेंट तरीके से सुलभ हो जाएगा, ठीक है। आवागमन हर एक व्यक्ति के लिए सुलभ हो जाएगा। तो तीसरी अवस्था में पूंजी का निवेश वहां पर हुआ, जो पहली और दूसरी अवस्था में बनी हुई सड़कें थी उनका विस्तार किया गया, ठीक है। और उनका विस्तार इस तरीके से किया गया ताकि हर एक इंसान तक, हर एक घर तक सड़कें पहुंच सके और उनके लिए परिवहन और आवागमन बिल्कुल सुलभ हो सके, ठीक है। अब हम जेम्स ई वॉन्स के बारे में डिस्कस करते हैं, इन्होंने क्या कहा, किस तरीके से कहा, इसको अच्छे तरीके से हम समझते हैं।
<clears throat> तो पीटर are gold महोदय के द्वारा जो मॉडल दिया गया है ये आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से समझ में आया कि नहीं आया, प्लीज़ एक बार जल्दी से जल्दी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ।